नमस्कार मैं हूं सीमागर आपकी योगा इंस्ट्रिक्टर और आज मैं आपके लिए लाई हूं नई वीडियो जो आजकल का विशेज टोपिक है बढ़ता हुआ पेट यानि कि पेट हमारा बढ़ रहा है और उसे हमें रोकना है वहीं की वहीं और फिर इसको कम करना है तो भी कि यह आप पांच ऐसे चाटके आसन है जो आप अराम से बैट कर सकते हैं यानि कि आप नहीं चाहते आप खड़े होके करें या आप नहीं चाहते लेटके करें तो तो सिरफ बैट के पांच आसन आप इजिली कर सकते हैं, यदि आपको लगता है आप बहुत वर्क आउट नहीं कर सकते हैं, तो भी आप सिरफ पांच ये छे मिनट निकालके, टोटल पांच मिनट निकालिए और इन पांच आसनों को करें, तो आपको आराम मिल जाएगा, और इनके लिए आपको बिगिनर एक्सराइज भी करने की जूरत नहीं है, यदि आप हाथ पहल हिलाना चाहें, तो बिगिनर पांच एक्सराइज लिए और साथ में ये पांच आसन आप कर सकते हैं, बैट के, बहुत आसान और बहुत जल्दी हो जाने वाले, यानि कि पांच मि तो से चिन को लगाए, चिनलोक लगाए, पैर के अंगुठों के साथ, जब भी चिनलोक की बात आती है, तो चिनलोक से जो फायदे हैं मैं पहले बता चुकी हूँ, वो आपको होँगे, डबल चिन, गले में जादा फैट्स, गले से समझजित कोई भी बिमारी, ठैरेग, य उनसे भी आपको चुकारा भी जाए, और आपको माथी में दर्ट रहता है, यानि की हैटेक रहता है, सिर्थ दर्ट रहता है, तो आप इसमें माथा भी लगा सकते हैं, ऐसे, तो आईए शुड़ू करें वजरासन, आप पहले ऐसे बैठ जाएं, और एडी नीचे की तरफ, एडी उपर की तरफ, पंजे नीचे की तरफ, और ऐसे ही थोड़ दिर पैठे रहें, 30 सेकंड एक मिनट जैसे भी आप कर सकें, ब्रीधिंग को नॉर्मल रखें, इन्हेल एक्जेल करना चाहें, तो वो भी कर सकते हैं, स्वास लेते रहें और छोड़ते रहें, अब शुरू करते हैं, मंडू कासन, सेम सिटिंग पोश्चर है, वजरासन वाला, उसी में बैठे रहें, और अब अंगुठियों को बंद कर लें, अंगुठे अंदर के तरफ, और उंगलियां उसके उपर से, और पेट के अंदर लगा लें, और फिस्वांस छोड़ते वे नीचे की तरफ आएं, और कुछ देर माथा अपना जमीन से लगाए रखें, अब शुरू करते हैं, योग मुद्रा, योग मुद्रा के लिए भी सेम स्तिति में बैठे रहें, वजरासन की, हाथ ले जाएं, आगे उपर, और उनको ऐसे ही सीधा, स्वांस छोड़ते वे जमीन से लगाएं, और माथा भी जमीन से लगाएं, जितने देर बैठा जाएं, उतने देर बैठे रहें, और फिर धीरे धीरे वैसे ही, वापसी आ जाएंगे, झाल, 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 अगला आसन लास्ट आसन है सशांकासन पेट को कम करने के लिए इसमें भी सेम सिती में बैठे रहेंगे वजरासन में और ऐसे ही बस हातों को नमस्कार की मुद्रा में जोड़ेंगे स्वास को छोड़ते वे नीचे की तरफ जुकेंगे और माथा जमीन से लगाएंगे और कु जितने देर किया जाएगा उतने देर करेंगे और साथ साथ बिल्कुल स्लोली एंड स्लोली वापसी आ जाएंगे होप करती हूं कि आपको यह पावचासन समझ में आ गए होंगे और इन्हें आप 30 से शुरू करें सभी को और एक-एक मिनट तक आगे अगले हफते ले जाएंगे अगले हफते आप इनको एक-एक मिनट के लिए कर सकते हैं और यदि आपको मेरा वीडियो यह समझ में आया है और आपको अच्छा लगा है और इन्फोर्मेशन आपके कुछ काम आई है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे लाइक कर दीजे शेर कर दीजे औ और इस पर कमेंट करके आप इससे कुछ भी पूस सकते हैं धन्यवाद